Madhya Pradesh में होने वाले चुनाव से पहले RSS के एक सर्वे ने BJP में हाहाकार मचा दिया है। ये सर्वे बता रहा है कि madhya pradesh में कांग्रेस की सरकार बन रही है। madhya pradesh में इसी साल के अंत में चुनाव होना है। चुनाव से पहले अब तक हुआ हर सर्वे ये बता रहा है कि madhya pradesh में कांग्रेस आ रही है, भाजपा जा रही है। साथ ही BJP 55 सीटों से भी कम पर सिमटती नजर आ रही है। हालांकि साल 2019 में भी BJP को madhya pradesh की जनता ने नकार दिया था, लेकिन कर्नाटक की तरह यहां भी BJP चोर दरवाजे से सत्ता पर आकर काबिज हो गई थी। मगर जिस तरह भाजपा को कर्नाटक में जबरदस्त हार का सामना करना पड़ा है, ठीक वैसे ही अब madhya pradesh की जनता भी कमीशनखोर और झूठी सरकार को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए तैयार है। BJP पर 18 वर्षों की देनदारियां और अधूरी घोषणाएं हैं जो गंभीर सत्ता विरोधी लहर का रूप ले चुकी हैं। पिछले 5 महीनों में madhya pradesh विधानसभा चुनाव 2023 को लेकर 6 अलग अलग सर्वे सामने आए हैं। सभी सर्वे में BJP की सीटें लगातार घटती जा रही हैं। इतना ही नहीं, BJP के सर्वे में भी बुरी तरह से पार्टी की हार नजर आ रही है। ये सर्वे आने के बाद से madhya pradesh BJP में खलबली मच गई है और ये सुझाव भी मिला है कि 60% BJP विधायकों के टिकट काट दिए जाएं, नए चेहरों को मौका दिया जाए। आइए अब तक आए 6 सर्वे पर नजर डालते हैं। जनवरी 2023 संघ का एक सर्वे सोशल मीडिया में खूब वायरल हुआ, जिसमें BJP 103 सीटों के साथ सरकार से बाहर जा रही है। फरवरी 2023 कांग्रेस का एक आधिकारिक सर्वे सामने आया, जिसमें BJP 95 सीटों पर सिमटती नजर आई। मार्च 2023 इंटेलिजेंस का एक गोपनीय सर्वे लीक हो गया, जिसमें BJP को 80 से भी, जी हां 80 से भी कम सीटें मिलती नजर आ रही हैं। अप्रैल 2023 दैनिक भास्कर और EMS समेत कई समाचार समूह के सर्वे प्रशासनिक हलकों में तेजी से वायरल हुए, जिसमें BJP 70 सीटों पर सिमटती नजर आ रही है। मई 2023 ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर एक सर्वे हुआ, जिसमें BJP को मात्र 65 सीटें मिलती नजर आईं। जून 2023 नव भारत समाचार ने एक सर्वे प्रकाशित किया, जिसमें BJP को मात्र 55 सीटों के साथ सत्ता से बाहर होते बताया गया। तो इन सभी सर्वे का ट्रेंड ये बता रहा है कि कांग्रेस तेजी से बढ़त बनाते हुए जनता की आवाज बन रही है, वहीं BJP की हालत आए दिन खराब होती जा रही है। यानी कि साफ है, इस बार BJP 50 से भी कम सीटों पर madhya pradesh में सिमट जाने वाली है।